नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे भक्ती एंड फ़न वीडियो चैनल में स्वागत है आज मैं आप लोग को हनुमान जी की एक रोचक कहानी सुनाने जा रही हूँ तो चली भक्तों शरवन करते हैं हनुमान को अनन्द शक्ती और शक्ती का उतार माना जाता है हालांकी हनुमान में कहीं अधिक गुण और गुण है जो उनके चरित्र को अकार देने में प्रमुक भूमिका निभाते हैं भगवान हनुमान को कई नामों से जाना चाथा है। बालमिकी की रमायन में उन कहानियों का विस्त्रत वर्णन है जो हनुमान के विकासी और ले जाती है। जिन हैं हिंदू पुराणी कथाओं में अपार शक्ती वाले भगवान के रूप में पूजा जाता है। तो आज हम जानेंगे हनुमान का जन और उनके वच्पन की कहाने हनुमान मानर केसरी के पुत्र और सुमेर्यू के राजा ब्रसपति के पोते थे उनकी माता अंजना स्वर्ग की अफसरा थी और एक श्राफ के कारण मानर रूप में पृत्वी पर अफ्तरित हुई थी उन्हों ने और उनके पती ने बारा वर्षों तक तपस्या और गहन प्रात्रा की थी जिसके परिणाम सरूप शिव ने उन्हें बर्दान के रूप में एक बच्चा दिया वहाँ बालक स्वैम हनुमान थे जिसके कारण उनकी व्याख्या स्वैम भग्माय शिव के प्रतिविम या छाया के रूप में भी की जाती है अन्य पुराणी कथाओं में अक्सर हनुमान को पवन के देपता वायुदेव का पुत्र कहा जाता है क्यूंकि पवन देपता द्वारा अंजना को पवित्र खीर देने की लोकप्रिय कहानी है जो राजा दश्रत के पुत्र काम यक्द के अनुस्ठान से उत्पन हुई थी वहीं खीर राजा दश्रत की तीनों पत्नियों ने खाई थी जिससे राम लक्ष्मन भरत और शत्रुगन का जनम हुआ यहां खीर उन्हें शिव की प्रातना करते समय दी गई थी जिनोंने वायुदेवता की उर्जा को अंजना के गर्व में प्राववित किया था इसलिए हनुमान को बायुपुत्र के नाम से भी जाना जाता है हनुमान की बचपन की कहानिया बड़े मनुरंजन का साधन है जो दादी नानी बच्चों को सुनाती है हनुमान बहुत सहसी और बेचेन बालक थे ऐसा माना जाता है कि उसने सूरज को पका हुआ आम समझ लिय और हरुमान ने पहले सूरी तक पहुँचने के लिए उसे पीटा इससे भगवान इंद्र क्रोधित हो गए और उन्होंने हनुमान पर ब्रज से प्रहार किया हनुमान वेहोच होकर पृत्वी पर गिर पड़े और उनकी ठुड़ी भी शतिग्रस्थ हो गए जिससे उस पर एक स्थाई निशान बन गया इस घटना ने उनकी पिता तुल्य वायुदेव को क्रोधित कर दिया जिन्होंने व्रामन से सारी हवा खीचली जब सभी मनुश्यों और जानवर हवा के लिए संघर्ज करने लगे तो भगवान इंद्र ने अपने व्रज का प्रभाव वापस ले लिया और हनुमान को पूर्ण जिवित कर दिया और पावन देवता को शांत करने के लिए देपताओं ने उन्हें कई बरदान भी दिये ब्रह्मा ने हनुमान को ब्रह्मा का पर्यूवर्तनिय शाप प्रदान किया जो यह सुनिचित करता है कि युद में कोई भी उन्हें किसी भी हथ्यार से नहीं मार पाएगा उन्होंने शत्रू में भय पैदा करने, मित्रू में भय नस्च करने और कहीं भी यात्रा करने के लिए अपना रूप बदलने में सक्षम होने की शक्ती का भी आशिरवाद दिया शिब ने दिर्गायू सास्त्रिय ग्यान और समुद्र पार करने की शमता का वर्दान दिया और एक बैंड भी दिया जो जीवन भर उनकी रक्षा करेगा भगवान वरुन ने उन्हें जल से मुक्ति का वर्दान दिया अगनी के देवता अगनी देव ने उन्हें आग से जलने से सुरक्षा का आशिरवाद दिया सूर्य देव ने उन्हें योग के दो आशिरवाद लगीमा और गरीमा दिये जिनका उप्योग करके वेक्रमशा सबसे छोटा या सबसे बड़ा रूप राप्त कर सकते थे पृत्यू के देपता यम ने उन्हें स्वास्ते और हतियारों से प्रदी रक्षा का वर्दान दिया। इस प्रकार उन्हें मृत्यू से पूरी तरह सुरक्षित कर दिया। सुर्य के शिष्य बन गए और उनसे बहुत सारा ग्यान प्राप्त किया। तब हनुमान ने सुर्य से उनसे गुरु दक्षिना लेने को कहा। जिसे उन्होंने अस्विकार कर दिया। हालांकी हनुमान ने बहुत आग्रह किया। और अंततह सुर्य ने उनसे गुरु दक्षिन में हनुमान की राम और लक्षमन से मुलाकात और उसके बाद उन्हें सहासी कार्यों का विश्टत्र विर्णन है राम और लक्ष्मन की मुलाकात हनुमान और सुग्रीव से होती है जब वे रामन द्वारा सीता क्या परण के बाद किसकिन्दा के जंगलों में सीता की तलाश में बटक रहे थे सुग्रीव को पहले राम और लक्षमन की पहचान पर संधेय था और वह उन्हें अपने भाई बाली द्वारा भेजा गया जासुस समझ रहा था हालांकी हनुमान को विश्वास था कि वे दोनों बाली के जासुस नहीं हो सकते क्योंकि वे प्रतिस्टित के उद्ध्याओं की तरह दिखते थे हालांकी और अधिक आश्वास्त होने के लिए सुग्रीव ने हनुमान को उनकी वस्तविक भचान और उनकी यात्रा के उदेश क पूस्ताश करने के लिए एक ब्रामन के भेश में भेजा। हनुमान से मिलने पर राम उनके अच्छे आच्रण के अनुकर्णिय गुणों और उनके बोलने के बिलकुल परिस्कृत लहेजे से बहुत प्रवावित हुए। राम ने उनमें एक भरोसे मन्ध मित्र के गुंड देखे जिस पर वह भरोसा कर सकते हैं। खासकर खत्रे की उस घड़ी में चफसीता गायब थी। जब राम अंततह हनुमान को अपना परिचय देते हैं तो हनुमान अपना भेश हटा देते हैं। और राम के चड़नों में गि अच्छी दोस्ती के उधारन के रूप में उध्रत करते हैं। हनुमान को राम और सीता की तस्वीर वाली अपनी छाती खुलते हुए बहुत लोगप्रियर रूप से चित्रित किया गया है। इसलिए हनुमान प्रित्वी पर अब तक पैदा हुए सबसे महन भक्त हैं। इस सुगरीब ने सीता को खोजने में राम और हनुमान की सहायता के लिए राम को वानर से ना प्रदान करने का बादा खिया। उन्होंने सीता की खोज के लिए वानरों को प्रित्वी की चारो दिशाओं में भेजा। वानर खबर लाते हैं कि सीता लंगा में है। हनुमान भार उपवन में सिता को कैद में पाया हनुमान ने उनसे राम के पास वापस आने का अनुरोध किया और उन्हें आस्वाशन दिया कि वह अपने सभी प्रयासों के साथ उनकी तलाश कर रहे हैं हालांकि सिता ने हनुमान के साथ जाने से इंकार कर दिया क्यूंकि वह स्वैम राम का आपमान होगा। उन्होंने हनुमान से कहा कि वे राम को यह संदेज दे दें कि वह केवल राम के साथ ही लोटेंगी। हनुमान ने सीता को राम द्वारा दी गई एक अंगुटी भी दी। अगर वह सीता को समान पूर्वक लोटा देगा तो वह उसे माफ कर देगा। इससे रामन बहुत प्रोधित हुआ और हनुमान की पूछ जलाने का आदेज दिया। हनुमान थोड़ी देर के लिए इसे जलने देने के बाद एक छट से दूसी छट पर खूते हैं, लंका के बड़े हिस्से को जलाते हैं, साथ ही अपने मज़गों को से बज़वीप चाते हैं, जिसके बाद वे राम के पास चाफ वापस आ जाते हैं, और फिर से समुद्र पर से एक शक्तिशाली जीवन दाई, जड़ी बूटी संजीवनी लाने के लिए भेजा, जिसकी उपयोग से लक्षमन के स्वास्ते को बाहाल किया जा सकता था, यह सुनकर रावण ने लक्षमन के मृत्यों की योजना बनाई, क्योंकि इस से राम इतने दुखी हो जाते कि बनाने में सफल हो जाता है, हलांकि हनुमान एक अफसरा की मदद से छड़ वेश का पता लगाते हैं, जिससे उन्होंने मगरमक्ष की शापित अवस्ता से मुक्त कराया था, और फिर उन्होंने कालनेवी को मार डाला, रावण फिर भी अपने प्रावसों से पीछे नहीं रावण जानता है कि यदि दिन के समय तक इलाज नहीं किया गया तो लक्षमन दम तोड़ देंगे, हनुमान को इस खत्रे का एहसास होने पर सुर्यदेव को पकट होने से रोपने के लिए खुद को अपने समान्याकार से कई गुना बढ़ा कर लेते हैं, और फिर जब उन् अस्या के समाधान के रूप में वह अपनी असीम ताकत के कारण पूरे परवत को उठा लेता है, और परवत को लंका की युद्ध शेत्र में रख देता है, जहां चिकित्चत सुस्टेंट जड़ी बूटी की पहचान करता है, और लक्षमन को वापस जीवन में लाने के लि और उनसे शमा मांगी क्योंकि सूर्य उनके शिक्षत थे, धन्यवाद, आशा करती हूँ कि आपको ये मेरे विडियो पसंद आते हैं, अगर आपको ये मेरे विडियो पसंद आते हैं, तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, जै वजरंग बली जी, जै स आराम हर हर महादेब